जैहिंद बिहार एक्स्प्रेस 2.0 में आपका स्वागत है आज मैं कोडिनेट जोमेट्री से समंधित कुछ कोस्चन बताने जा रहा हूं जो आप पहले देखते ही कोस्चन को छोड़ देते होंगे आज से आप छोड़ना बंद कर देंगे तो चलिए विडियो के एंड तक बने रहें तो कोस्चन हम पहले पढ़ते हैं कोस्चन कर रहा है बिंदू 2,2 और बिंदू माइनस 2,2 को मिलाने वाले रेखा खंड के मद बिंदू के निर्दे सांक ग्यात करें तो पहले एक बिंदू हम ले लिए है एक्स वन बाई वन और दूसरा बिंदू ले लिए है एक्स टू बाई टू जो कि पहला बिंदू यह है दूसरा बिंदू यह है अब मध्धी बिंदू, मध्धी बिंदू ये है, सेंटर एनि बीच वाला, बिंदू के निर्दे सांख ग्याद करने के लिए, तो चलिए आपको हम समझा भी दिये हैं, इसको X1, इसको Y1, दूसरा X2, Y2, है ने, ये X1, Y1, ये X2, Y2 ले लिये हैं, तो चलिए अब इसको समझ गए होंगे कि X1 और Y1 कौन है, X2 और Y2 कौन है, तो एक सुत्र होता है, X1, Y1, made available के लिए निर्दे सांख निकालने के लिए एक सुत्र होता है, X1, plus X2, but Da2, comma, Y1, plus By2, but Da2, ये मध्धी बिंदू के निर्दे सांख निकालने के लिए ये सुत्र हो अब देखिए एक्स वन जोड एक्स टू तो एक्स वन देखिए दू है यहां और एक्स टू यहां माइनस दू है तो कर दिये हैं दू माइनस दू यहां पलस का चिनना यहां माइनस का चिनना है तो पलस माइनस माइनस हो जाएगा दू माइनस दू बटा दू कवमा चलिए ब तो इहां हो जाएगा सुनना उर्गाय कोई संख्या टो सुनना हो जाएगा फिर माइनस दू जोड दू बटा दू करेंगे तो यहां हो जाएगा क्या सुनना हो जाएगा तो यहां भी कोई भी संख्या बटा कोई भी संख्या करेंगे तो सुनना यहां इसका मध्य बिंदू का निर्दे सांख हो गया जीरो कॉमा जीरो जीरो जो आप अगर सोलूशन को लेना चाहते हैं तो आप अराम से ले सकते हैं देखिए हम कुछ समय आपको दे रहे हैं चलिए आप लोग ले लिए होंगे असकीन सोट तो आगे हम बढ़ते हैं दू नमर कोस्चन कर रहा है एकदम एजी बे में बनाना है दो बिंदू एक कवमा दू और माइनस तीन कवमा पांच के बीच की दूरी ग्याद करें तो ये बीच की दूरी के लिए ये सुत्र होता है है ने बीच की दूरी के लिए फिर आपको समझाने के लिए एक डाइगराम बना दिये है इधर x1 ले लेना है by 1, x2, by 2 एक x1 है, x2 हो गया एक संख्या ये वाला by 1, x2, by 2 ये संख्या हो गया तो चलिए, सुत्र होता है, अंडर रूट सुत्र इसका क्या होता है अंडर रूट, x2 minus x1 के होल अस्क्वाइर जोड by 2 minus by 1 का होल अस्क्वाइर ये सुत्र पर आप ढाल सकते हैं तो चलिए, ये सुत्र ले लिए हैं, आप देखिए x2, तो x2 हम किसको माने है minus 3 का, तो minus 3 ले लिए हैं minus x1 x1 क्या है, x1 1 है तो minus 1 के होल स्क्वाइर 3 minus 1 के होल स्क्वाइर पलस, चलिए, by 2 का रहा है by 2 minus by 1, तो by 2 यहां कितना है, 5, अब by 1 कितना है, 2, तो by minus 2 के होल स्क्वाइर तो minus 3 दो कोई तो बहुत हो जाएगा टप्छी अभी का इसके निकालने के लिए अंडर रूट से किया हो जागा तो इसका पांच हो जाएगा इसका 5 हिकाई एंसर करता है तो चलिए दूर नमर समझा दिया है अगर आप आपका लेना चाहते हैं तो hot resort ले सकते हैं चलिए आपको हम टायम दे रहे हैं पों देने को देखिए ये बारबार एकजामों में तीर्भूज के छहतरफल से समंदित कोस्चन बार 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 पूछता है तो चलिए question पढ़ते हम तिर्भूज के छहतरफल घ्याद कीजिए जिसके इने तीन सिर्श है तो एक सिर्श 5,1 और दूसरा सिर से माइनस 3 कवमा और तीसरा सिर से 5 कवमा दू तो चलिए आपको डायगराम बना दिये हैं तिर भुज देखिए यहां पर बना हुआ है आपको सामने एगो के x1 by 1 ले लिए हैं दूसरा ले लिए x2 by 2 तीसरा ले लिए x3 by 3 कोई दिक्कत पहला भुजा को x 2 x 2 लिख दिये हैं तीसरी भुजा को X 3 x 3 लिख दिये हैं जो कि पहला में माइनस 5 माइनस 1 है तो माइनस 5 माइनस 1 वहां लिख दिये हैं आपको दूसरा में माइनस 3 माइनस 5 तो दूसरा में देखिए 3 माइनस 5 आपको लिख दिये हैं तीसरा में आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और एक बार देखने के साथ आप एक्जाम में बार बार बना कर आएंगे तो चलिए देखते हैं आगे तो सूत्र होता है तिर्बुज का छेत्रफल बराबर एक बटा दू है ने एक बटा दू बड़ा करके आपको देखा रहे हैं देखि pnalus इन्टू x2 into y3 minus y1 plus x3 into y1 minus y2 के बाडी बराइकेट में बंद कर देना है यहाँ से यहां तक बड़ी बराइकेट में बंद चलिए आगे देखते हैं जब यह सूत्र आपको दिमाग में आ गया होगा तो सूलूसन भी आप अच्छी तरह से कर सकते हैं तो का नहीं सूत् X1 X1 देखिए यहां question में minus 5 है X1 minus 5 minus 5 ले लिए छोटी बराइकेटा start by 2 minus by 3 by 2 देखिए आपको question में है minus 5 minus 5 ले लिजिए अब by 3 by 3 यह देखिए 2 है by 3 आपका 2 है by 3 आप ले लिए ठीक अगला का रहा है अगला का रहा है पलस के चिन्ना पलस का चिन्ना दे दिए ठीक है X2 X2 का देखिए X2 आपको यहां देखने को मिल रहा है X2 है 3 तो चलिए 3 into 3 छोटी बराइकेटा start है by 3 minus by 1 तो by 3 यह देखिए आपको 2 है by 3 तो दो ले लिए पलस पलस के चिन्ना है पलस माइनस है minus by 1 तो by 1 देखिए minus 1 है by 1 यहां देखिए minus 1 है by 1 जो है यहां minus 1 है यहां minus 1 है तो minus minus पलस हो जाएगा तो 3 into 2 plus 1 हो गया चलिए अब X3 का काम करते हैं तो X3 into by 1 minus by 2 तो X3 बराबर देखिए यहां 5 है X3 का value कितना है 5 तो X3 बराबर 5 ले लिए into minus यहां by 1 लेना है तो by 1 देखिए यहां आपको question में 1 है minus 1 है by 1 minus 1 है देखिए question में आपको by 1 जो है minus 1 है तो minus 1 चलिए अब minus by 2 है minus by 2 by 2 minus क्या माइनस 5 है तो माइनस अब माइनस क्या हो जाएगा पलस तो पलस 5 हो गया तो चलिए अब इसको हम लोग solution करते हैं इसको तो एक बटा दू तो ले ही लिए minus 5 है minus 2 minus 7 अग गुणा में minus 5 तो माइनस माइनस पलस सत पचे 35 चलिए आगे दू एक तीन गुणा तीन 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 या नव आगे देखते हैं पांच है पांच इंटू 1 minus पलस 5 तो पांच में एक गया चार अब पांच ओका इतना का हो जाएगा 20 तो 20 चलिए 20 ले लिए तो एक बटा दू इंटू 35 पलस 9 पलस 20 है ने तो इसका बहलू जो है इतना का हो जाएगा 34 इतना का बहलू क्या हो जाएगा 34 अधि 64 चौशट हो आपको एंसर हो गया एंसर जब भी हो गा इसका तो च्षेटरफल बर की काई में होता च्षेटरफल की या होता बर की काई में कभी कभी आपको निगेटिव ङन्सया आएगा जिससे आपको बढ़ हड़ाना नहें निगेटीव को आप उहाँ पर लिख दिजएगे नोट में चुकी चुकी जनी इसलिए चेत्रफल कभी जो है निगेटीव में नहीं होता है इसलिए आपका एंसर 32 बर्ग इकाई है यहां तो पोजेटीव में ही आया है वहाँ पर कभी कभी निगेटिव में आएगा तो निगेटिव में छेत्रफल कभी नहीं होता है चलिए अगला question के पास हम लोग चलते हैं तो इसका भी असकीन शॉट आप लेना चाहते हैं तो अच्छी तरह से लीजिए आप कोम time दे रहे हैं चलिए ले सकते हैं जो आप ले लिए होंगे इतना देज में अस्कीन सोट चलिए आगे भी कि ले लो ले लो सभी चलिए चलिए आगे चौथा नम्मर कोस्चन देखिया क्या करा है चौथा नम्मर करा है उस बिन्दु का निर्देशांक ग्याद करें जो बिन्दु 2,3 और 3,1 को मिलाने वाली र आत में अंतर बरती भी माजित करता है तो दोनों तर ये होटे होता हैं तो चलिए قॉस्चं को आप अच्छी तरह से पढ़ दियों दो चार सकेंड लोग दे रहे हैं पढने के लिए आप सकते हैं चलिए हमें पूर्ण विस्वास है कि आप लोग क्वेश्चन पढ़ लिए होंगे आपको लोग क्वेश्चन पढ़ लिए होंगे तो चलिए अब हम सोल्वड करते हैं क्वेश्चन को तो चलिए करा दो बिंदू पहले हर् वराना आने बा वो डा бол दायगराम दिमागbourg में वसालोel यूँ ही उड़ेगा तो दो बिंदू के मध्य बिंदू है तो दो बिंदू ले लिए एकस वन बाई वन दूसरा एकस टू बाई टू पहला बिंदू दूसरा बिंदू ये दोनों बिंदू के बीच में कर रहा है बिंदू है तो मध्य बिंदू जो है अनता विवाजित कर र रहे तो आपके उसके लिए आपको एक दीमाग में सुत्र सेट करना है कि कोडिनेट का कोई भी कोश्चन बिना सुत्र के नहएं बनेगा यह एक दम 100% की गारांटी हम दे और कोडिनेट के जो भी कोश्चन के डाइगराम आपको दिमाग में बस गया तो उसको बनने से भी कोई नहीं रोक रहा है इसका गरांटी मैं दे रहा हूँ चलिए तो सुत्र देखिए M1 X2 पलस M2 X1 बटा M1 जोड M2 ये बाला M1 जोड M2 ये कवमन हो जाएगा नीचे में दोनों को फेर देखिए क्वेश्चन है दूसरा में M1 देखिए M1 यह है बाइ 2 यहा है M1 By 2 इंटू अनि पुलस म2 इंटू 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 यहा है M2 इंटू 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 इँए यहा है यह है solution कर रहा है M1 M2 M1 X2 M1 2 है 2 ले लिए X2 X2 देखिए यहां 3 है यहां 2 ले लिए यहां 3 ले लिए 2 गुना 3 ले लिए पलस पलस हो गया M2 X1 M2 देखिए यहां 1 है M2 यहां 1 है M2 1 है X1 X1 देखिए आपको X1 X1 यहां 2 है तो एक गुना 2 ठीक बटा और देखिए M1 M2 M1 M2 M1 M2 तो यह है यह है M1 M2 2 जोड एक चलिए यहां तक तो आप समझ गए होंगे दूसरा step में हम लोग चलते हैं M1 M by 2 M1 into by 2 M1 2 है दू ले लिए अब by 2 by 2 देखिए यहां minus 1 है तो minus 1 into करके ले लिए चलिए पलस कर रहा है पलस कर दिए अब कर रहा है M2 by 1 यहां देखिए M2 by 1 है तो M2 कहा है M2 यहां 1 है तो 1 ले लिए यहां तो यह ले लिए आप देखिए कवमन दोनों में M1 जोड़ M2 यहां भी तो चलिए अब सोलुसन इसको करते हैं चलिए अब आगे चलते हैं तो अब आगे क्या हो गया तो आठ वटा तीन आणि छोड़ आठ वटा तीन यह छोड़ आठ वटा तीन हो गया यह माइनस है माइनस दू अपलस तीन तो माइनस नहीं पलस एक पलस एक वटा तीन आप वटा तीन और एक वटा तीन जो है इसका क्या हो जाएगा अंतरवर्ती विभाजन एंसर हो होगा आठ बटा तीन कोमाई एक बटा तीन जो कि आपको एकदम कोडिनेट के कोई भी क्वेश्चन के बनाने से पहले आप डाइगराम बनाएए और उसको बारी बारी से अगर लिखने के लिए आप सीख गए तो आपको बनाने से कोई नहीं रोक रहा है इसका मैं सो परसंट गरांटी दे रहा हूं तो चलिए कोडिनेट के दूसरा टॉपिक अगला दिन आएगा तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद